आज मैं आपको दिखाऊंगा कैसे हम अपने iPhone या iPad में टचेज इनेबल कर सकते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले हम ओपन कर लेंगे सेटिंग्स, स्क्रॉल करेंगे, एक्सेसिबिलिटी पर क्लिक करेंगे, फिजिकल एंड मोटर में हमें देखने को मिलेगा टच, तो टच में क्लिक करेंगे और फिर असिस्टिव टच पर क्लिक करेंगे, असिस्टिव टच को ऑन कर लेंगे और फिर हमको स्क्रीन में कुछ इस तरह की बटन देखने को मिल जाएगी। अब हमें क्लिक करना है कस्टमाइज टॉप लेवल मेनू पर और फिर क्लिक करेंगे प्लस के आइकॉन पर। अब ये जो प्लस का बॉक्स बनकर आ चुका है इस पर क्लिक करेंगे, स्क्रॉल करेंगे, सबसे नीचे हमें देखने को मिल जाएगा टैप, इस पर क्लिक करेंगे और अब हम क्लिक करेंगे असिस्टिव टच पर और फिर क्लिक करेंगे टैप पर। तो जैसा कि आप देख सकते हैं अब मैं स्क्रीन में जहाँ भी टच करूँगा वहाँ पर ये टच दिखाई देगा। अगर आप टच को हटाना चाहते हैं तो एक बार असिस्टिव टच पर क्लिक कर देना है तो ये गायब हो जाएगा। अब मैं यहाँ पर बता देता हूँ, अगर आप कस्टम जेस्चर बनाना चाहते हैं तो कैसे बना सकते हैं। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर चेक कर लेना है कस्टम नाम से हमें एक बटन दिखाई दे रही है कि नहीं। अगर नहीं दिख रही है तो प्लस के आइकॉन पर क्लिक करना है और फिर जो प्लस का बॉक्स बनकर आ चुका है इस पर क्लिक करेंगे और फिर यहाँ पर हमें देखने को मिल जाएगा कस्टम, तो इसको ऐड कर लेना है। ऐड करने के बाद अब हम इसको कर देंगे बैक और फिर क्लिक करेंगे क्रिएट न्यू जेस्चर पर। अब यहाँ पर आप अपने हिसाब से जेस्चर बना सकते हैं, जैसा चाहे वैसे। एग्जाम्पल के लिए मान लीजिए मैं एक जेस्चर बनाना चाहता हूँ जो लेफ़्ट साइड से राइट साइड में स्लाइड हो, तो कुछ इस तरह से वन फिंगर में स्लाइड कर दूँगा। और अगर आप इसको कैंसिल करना चाहते हैं तो स्टॉप पर क्लिक कर देंगे और फिर से रिकॉर्ड पर क्लिक कर देंगे तो ये गायब हो जाएगा। और अगर आप चाहें तो ऊपर से नीचे की तरफ स्लाइड करता हुआ भी बना सकते हैं और एक साथ स्क्रीन में थ्री फिंगर से टच करें इस तरह का भी बना सकते हैं, या फिर थ्री फिंगर से स्लाइड करें इस तरह का भी। तो एग्जाम्पल के लिए मान लीजिए मैंने इस तरह का एक जेस्चर बनाया है। अब इसको मैं सेव करना चाहता हूँ तो ऊपर सेव के आइकॉन पर क्लिक करूँगा और फिर जेस्चर का नाम दे दूँगा और फिर सेव पर क्लिक कर दूँगा। और अब हम क्लिक करेंगे असिस्टिव टच पर और फिर कस्टम पर। तो जैसा कि आप देख सकते हैं स्क्रॉल नाम का मैंने जेस्चर बनाया तो वो यहाँ पर दिखाई दे रहा है। तो इस पर एक बार हम क्लिक करेंगे और फिर स्क्रीन में कहीं पर भी एक बार क्लिक कर देंगे तो कुछ इस तरह से ये स्लाइड होगा, जैसा कि बनाया था हमने सेम उसी तरीके से।
और अगर डिलीट करना चाहते हैं तो जो जेस्चर हमने बनाया था उसमें वन फिंगर आपको स्लाइड करना है राइट साइड से लेफ़्ट साइड की तरफ़, तो कुछ इस तरह से डिलीट का ऑप्शन आ जाएगा और फिर डिलीट पर क्लिक कर देना है तो डिलीट हो जाएगा। उम्मीद है दोस्तों आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना। तो मिलते हैं अगले वीडियो में।